तोर धरने पर पहुंचे सांसद एस्टी हसन और जावेद अली कहा संसद तक पहुंचाएंगे आवाज महिलाओं का धरना पांचवे दिन भी जारी नागरिक्ता संचोधन कानून के खिलाप धरना दे रहे मुस्लिम महिलाओं का होसला बढ़ाने के लिए आंदोलन के पांचवे दिन समाजवादी पाइटी के सांसद एस्टी हसन राज्ये सभा सांसद जावेद अली के साथी ठाकुर द्वारा के सपा विधायक नवाब जान संभल के विधायक इकबाल महमूद आपकी आवाज को विधान सभा तक पहुचे सपा के सांसद ने कहा कि उनकी आवाज सांसद तक पहुचेगी संभल के महिलाओं के पाचवे दिन पहले दीप सराय नवादा ताना इलाके में हसन प्लेज के निकट एक परिसर में धरना प्रदर्शन चुरू किया था उसी दिन से बड़ी संख्या में मुस्लिम महिलाएं दिन राद धरना स्थल पर जमी हैं सपा सांसदों पर आंदोलन कर रही महिलाओं के साथ दे रहे इसी बीच के सांसद जावेद अली ठाकरद्वारा के विधायक नवाब जान खां संभल के सपा विधायक ने कहा कि जिस तरह आज आपकी मेहनत दिन रात कर रही हैं उसी प्रकार से जनता को कानून को लेकर दिमोक्राइटिक काम हुआ है किसा कानून बना जो हैं जी जमोरियत के speciders नहीं है बलकि हां के दस्तोर और प्रेयंबिल के भी खिलाफ हैं हिंदोसतान एक तर्मने पेश देश है किसी को भी मजभ की आधार पर डिस्क्रमिनेट नी करतें कोई उसमें भेदभाव नहीं किया जाता, लेकिन शायद आजाद हिंदुस्तान की तारीख में पहली बार एक ऐसा खानून बनाए, जिसमें मजभ के आधार पर लोगों को डिस्क्रिमिनेट किया गया, जिसकी वएसे हिंदुस्तान की दूसरी वड़ी आबादियें बहुत जबद और हम यह चाहते हैं कि ऐसे प्रोटेस्ट तो हम हिंदुस्तान में हो, और सरकार को कम से कम हम सब लोगों की बात सुननी चाहिए, और यह सिर्फ मुसल्मानों का ही नहीं, बल्कि इसमें हिंदु मुसल्मान से कि साही सभी शामिल हैं, इस तरह से हमारे देश को आजाद करान इसमें जो प्रोटेस्ट चलना हैं, सिये के खिलाब जो सम्मिधान विरोधी कानून बनाया है, संबल भी उसी का एक हिस्सा है, आज संबल की खवातीन को, यहां की बच्चियों को, जनोंने यह उसला रखा, और इस प्रोटेस्ट में भागिदारी करी, सबसे पहले में उनक यह कानून हमारे सम्मिधान के प्रस्तावना के खिलाफ है, और दूसरी बात जो यह NPR और NCR लाने की बात कह रहे हैं, वो भी बोड़ा, खदरनाक काम होगा, साथ ही साथ, जो C.A. में इन्हों धर्म के अधार पर विभाजन किया है, वो ही सबसे बड़ा सम्मिधानिक विरोधी का रहे हैं, और हिंदुस्तान में नहीं पूरे दुनिया में इसके खिलाफ आवाज उठ रही है, हम इसलिए पूरे हिंदुस्तान में जाजा प्रोटेस्ट हो रहे हैं, इस काले कानून के खिलाफ, उसको अपना समर्तन और इनका होसला बढ़ाने आ विरोधी कानून संसद में पारित किया है, उसके खिलाफ, ये कानून इस देश के होने वाले नागरिकों को धरम के आधार पर उनकी शिनाक्त करता है, हमारा सम्विधान अपने नागरिक या कहीं के भी नागरिक की शिनाक्त धरम के आधार पर करने से मना ही करता है, ये हमा सब्सक्रारा बुनियादी विरोध है इस CAA के कानून से इसके बाद गिरह मंत्री ने सदन के अंदर अनेक बार कहा है कि वो देश के अंदर NRC लागू करेंगे अब प्रिधान मंत्री जी कहते है NRC का कोई जिकर ही नहीं हुआ सबसे पहले मेरे सवाल के जवाब में गिरह मंत्री ने बड़ा खम ठोक करके राजस्वा में कहा था कि हम इंच इंच जमीन पर देश की NRC लागू करेंगे तो ये समझ में नहीं आता कि इन में सच कौन बोल रहा है और जूट कौन बोल रहा है NRC का जो अनवब असाम के अंदर है वो बहुत ज्यादा खराब है और वो एक तरीके से असाम के लोगों को सिर्फ परेशान करने के उद्देश से वो पूरी प्रिक्रिया चली है मुझे लगता है कि भारती जनता पार्टी भारत वर्ष के सभी नागरिकों को चाहें वो किसी भी धरम के हो नागरिक तक किसे मिलेगी किसकी बचेगी किसकी जाएगी ये बात तो दस साल के बात ते होगी लेकिन दस साल तक सारे लोगों को परेशान रखना चाहते हैं ताकि वो अपने बुनियादी सवालों पर इखटे ना हो सके या उन परेशानियों की तरफ न सोच सके इसलिए हम इस विरोधी आंदूलन का जो विरोध आंदूलन चल रहें जगा जगा उनका समर्थन करते हैं देखे आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर सिये एंपियार के विरोध आंदूलन चल रहे हैं उसी सलसले में संबल के अंदर भी हमारी बेहने हमारी माएं इस काले कानून खिलाफ अपनी आवाज बलंद करने शान्ति पूरू अत्रीवी से यहां बैठी हैं यह कानून हिंदुस्तान में रह रहे हैं अलपसंकियों के खिलाफ है यह कानून हिंदुस्तान के सम्विधान के खिलाफ है पिछले सतर के अंदर हमारे प्रदानमंतरी नरेंद मोदी जीन ने मुसल्मान बहनों के लिए तीन तलाग का वमला किया था, पानून मनाया था, आज मैं उनसे कहूंगा कि वो ही आपके मुसलिम बहने और माएं हमारी सडकों पर बैठी वी हैं, उन सब के लिए आपको फिर सो आए, जिनके लिए आप तीन तलाग का लिया है, वो आज सडकों पर बैठी वी हैं, आएं उनसे बात करें, उनकी समस्यों के समधान करें, आप प्रदानमंतरी हैं देश के, किसी एक पार्टी के नहीं है, किसी एक समधाय के नहीं है, आप पूरे देश के प्रदानमंतरी है इस देश के प्रद्वांतरी होने के नाते आपका ये फर्ज बन जाता है कि आप उन सब से बातचीत करें और इसका समस्य का समधान निकालें